हम चाहते हैं कि हम इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व करें। हमारे पास एक दिव्य शक्ति है जिसका नाम है कैलकुलेटर। वीडियो पूरी एंड तक देखना यार, बीच में छोड़ दोगे तो मजा नहीं आएगा। हे गाइस, व्हाट्स अप? अभी तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी announcing the launch of the fast track batch of business mathematics, logical reasoning and statistics on YouTube from first of June every morning at 10 AM। उसके बाद से मुझे कई सारे स्टूडेंट्स की क्वेरीज आ रही हैं कि सर आप कराओगे कैसे, आप हम लोगों को कैसे रिवाइज कराओगे, क्या आप क्वेश्चंस कराओगे, और अगर कराओगे तो क्या आप कैलकुलेटर ट्रिक्स बताओगे, कैलकुलेटर ट्रिक्स के साथ क्या आप बाकी टाइम सेविंग ट्रिक्स बताओगे। तो मैंने सोचा मैंने सोचा कि इन सारी क्वेरीज को एक बार में मैं शांत कर देता हूं एक डेमो दिखा के, और वैसे भी एक बड़ी वेब सीरीज का एक छोटा सा ट्रेलर तो बनता ही है बॉस। तो आइए हम लोग देखते हैं मीन डिविएशन का एक क्वेश्चन। हम लोग पहले देखेंगे कि ट्रेडिशनल मेथड से ट्रेडिशनल मेथड से उसको किस तरह से सॉल्व किया हुआ है, और हम लोग कैलकुलेटर की मदद से जल्दी से जल्दी उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, राइट। तो what is the value of mean deviation about mean for the numbers 5 8 6 3 4। जल्दी से इसी के साथ साथ मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट भी बता दूंगा। देखिए, mean deviation about the mean, आपको पहले इन नंबर्स का मीन लेना है, 5 8 6 3 4 का आपको मीन लेना है, तो यहां पर ले लिया गया है 5.2 इसका मीन आ गया है। उसके बाद आपको इस मीन को हर नंबर में से माइनस करना है, which will give you its deviation. तो देखिए 3 4 5 6 8 आपके ऑब्जर्वेशन है, आपको इस मीन को, ये जो आपका मीन है 5.2, इसको हर ऑब्जर्वेशन में से माइनस करना है, और अगर वैल्यू नेगेटिव आई है तब भी आपको पॉजिटिव वैल्यू लेनी है। जैसे 3 माइनस 5.2 माइनस 2.2 आएगा, लेकिन आपको उसकी पॉजिटिव वैल्यू लेनी है, तो ये आ गया 2.2। सिमिलरली 4 माइनस 5.2 नेगेटिव वैल्यू आएगी, लेकिन आपको पॉजिटिव लेनी है, तो ये आई 1.2। सिमिलरली आपने बाकी सारी ऑब्जर्वेशंस में से भी ये मीन को माइनस किया, आपके ये डिविएशंस आए। अगर किसी डिविएशन की नेगेटिव वैल्यू थी तो आपने उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दिया, और अब आपको इन डिविएशंस का मीन निकालना है। Mean deviation about the mean, deviations का मीन, ठीक है। तो आपने डिविएशंस निकाले, डिविएशंस का टोटल आया 7.2, आपने डिवाइड किया उसको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से, आपका आंसर आ गया 1.44। लेकिन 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 यहां पर जो मेथड दिया हुआ है वो एक ट्रेडिशनल टैब्यूलर मेथड है, जिसको अगर आप लोग एग्जाम में सॉल्व करने जाओगे तो आपका बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा। क्या हमारे पास इतना टाइम वेस्ट करने के लिए है? नहीं है। हमारे पास एग्जाम में इतना टाइम वेस्ट करने के लिए नहीं है। हम चाहते हैं कि हम इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी सॉल्व करें। हमारे पास एक दिव्य शक्ति है जिसका नाम है कैलकुलेटर।
हम कैलकुलेटर की मदद से इस क्वेश्चन को बहुत जल्दी से सॉल्व करेंगे और देखो कैसे करते हैं। हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले 5 8 6 3 4 का मीन निकालना है। तो कैलकुलेटर पे निकालो 5 plus 8 plus 6 plus 4 plus 3 divided by number of observations which is 5। आपका मीन आ गया 5.2, आपका मीन आ गया 5.2। अब आपको हर क्वेश्चन में से 5.2 को माइनस करना है। अगर आंसर नेगेटिव में आ रहा है तो आपको उसको पॉजिटिवली लेना है, ठीक है। तो सबसे पहली ऑब्जर्वेशन है 5, 5 minus 5.2 gives you minus 0.2। Oh my God, ये तो नेगेटिव आ गया। अगर ये नेगेटिव आया तो आप इसको पॉजिटिव में कैसे कन्वर्ट करोगे? सर आपके कैलकुलेटर में एक प्लस माइनस का बटन है, आप जैसे ही इसको प्रेस करोगे ये माइनस ज़ीरो पॉइंट टू, ज़ीरो पॉइंट टू में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आपको करना है m प्लस, कैलकुलेटर में m प्लस है, इसको मेमोरी में ऐड करो, राइट। तो आपने डिविएशन लिया, डिविएशन नेगेटिव में आया, आपने उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर दिया और आपने उसको डाल दिया मेमोरी में। क्यों? क्योंकि आपको सारे पॉजिटिव डिविएशंस का सम टोटल भी तो लेना है। तो एक एक पॉजिटिव डिविएशन निकालते जाओ, मेमोरी में डालते जाओ, मेमोरी रिकॉल करोगे, टोटल फेंक के मारे। ठीक, दूसरा देखो एट, एट माइनस फाइव पॉइंट टू जो भी आया ये तो पॉजिटिव में ही आ गया है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, एम प्लस। उसके बाद six, six minus five point two again positive में आया, एम प्लस। उसके बाद three, three minus five point two, oh my god, negative में आ गया, प्लस माइनस वाला बटन दबाओ, पॉजिटिव में कन्वर्ट हो गया, एम प्लस। उसके बाद लास्ट ऑब्जर्वेशन इज 4, 4 माइनस 5.2, आंसर फिर से नेगेटिव में आया, सर प्लस माइनस वाला बटन दबाइए, 1.2 पॉजिटिव में कन्वर्ट हो गया, एम प्लस कर दीजिए। सारे डिविएशंस जो कि नेगेटिव में थे आपने उनको पॉजिटिव में कन्वर्ट किया, जो पॉजिटिव थे उनको पॉजिटिव रहने दिया, सबको आपने ऐड कर दिया, एमआरसी दबाइए, आंसर आ गया 7.2। देखिए सारे एब्सोल्यूट डिविएशंस का जो सम टोटल है वो है 7.2। आपने बिना ये टेबल बनाए 7.2 कितनी आसानी से अपने कैलकुलेटर में कर लिया है। अब आप डिवाइड कर दो इसको 5 से, क्योंकि आपको इसका मीन निकालना है। आंसर आ गया 1.44, आंसर आ गया 1.44। मैं आपको ये समझाते समझाते कर रहा था तब मैंने इतनी जल्दी कर लिया। आप सोचो, आप इस ट्रिक को समझ जाने के बाद इस क्वेश्चन को कितनी जल्दी सॉल्व कर पाओगे, आपको बाकी स्टूडेंट से कितना कंपेटिटिव एज मिल जाएगा, आप इमेजिन नहीं कर सकते हो। और ये तो सिर्फ ट्रेलर है, पूरी वेब सीरीज अभी बाकी है मेरे दोस्त। साथ ही साथ आप एक काम ये भी कर सकते हो कि आप मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैं इसमें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Telegram Channel पे मैं रोज 4 से 5 क्वेश्चंस, पास्ट एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस को मैं Telegram Channel पे पोस्ट करता हूं, एक क्विज के फॉर्म में मैं पोस्ट करता हूं आपके रेगुलर रिवीजन के लिए। मैथ्स में, मैथ्स में 70 नंबर से कम तो नहीं लाना है, क्योंकि 70 नंबर, 70 नंबर है तुम्हारे पास, तुम्हारी जिंदगी के सबसे खास 70 number. I'll see you guys from 1st of June. Super excited.